असोलो एग्जिबिशन मुनकित की गई हमाइल आट गैरी जिसमें एक्लेम्ट के रिसेंट 48 आट वर्क्स को डिस्प्ले किया गया अ मिलाच of heritage and spirituality, this collection pushes the boundaries of traditional calligraphy to unveil further aesthetic dimensions of the Quranic script through innovative compositions. मैंने canvas, oil and canvas के साथ ये मैंने medium यूज किया है, इस medium में जो जितने भी खात हैं मुसलिफ सबसे ज्यादा जो खात लिखा जाता इंटरनेशनल सता पे वो है अमार्ती खात जिसे अरैशी खात का आ जाता है, खात सुलस लेकिन इसमें मैंने ज्यादा जो काम किया है इस exhibition में वो खत कूफी उसमें मैंने काम किया है पेंटर जुल्फिकार अली ने यूज की है अपनी exceptional skills और keen artistic sense to create a patchwork of beautifully and meticulously inscribed Quranic verses जुल्फिकार अली की पेंटिंग्स में experimentation नज़राती है जुल्फिकार अली ने अपने artwork में different calligraphy scripts को इस्तमाल किया है in various sizes and forms जुल्फिकार अली ने अपनी painting's में color palette को simple रखते हुए backgrounds create की है in variations of tea and coffee brown ये technique convert कर देता है canvas को एक old decade page की form में emphasizing the aspect of bookkeeping इन्होंने canvas के उपर बड़ी details से खुबस्वरत अंदाज से कैलिग्राफिय लिखी है इसकी composition बहुत सारे दोस्तों से different है इसमें जो शम से उन्होंने use किये हैं अपनी नौयत का एक मुन्फिरिद काम है पाकिस्तान के various artists ने कैलिग्राफिय के fun में अपनी सलाइयते मनवाई हैं और जिल्फिकार अली ने भी अपने art work में justice किया है इस fun से इसमें बहुत खूबसरत बहुत वेरियेशन से इसकी style में देखें, इसके writing में देखें, इसकी lines में देखें, इसकी symbols में देखें, हर तरफ हमें इसकी creation नज़राती है इसलामी फने खताती की है एक तवील इलिस्ट्रियस हिस्ट्री और जल्फिकार अली अपने आर्ट वर्ट के हर पीस में किरियेट करते है एक ऐसा एम्बियंस जो के वीवर को ले जाता है इंट्रूर वर्ल्ड आफ नॉस्टेल्जिया